हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मॉक टेस्ट पेपर 2 के डिस्कशन के सेकंड पार्ट में आप सभी का स्वागत है। फर्स्ट पार्ट में मैंने आप लोगों के साथ मॉक टेस्ट पेपर 2 का क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन नंबर 3 डिस्कस किया था। अगर वो आपने अभी तक नहीं देखा है तो पहले आप वो देख लीजिएगा, लिंक मैं आई बटन पे छोड़ दूँगा। इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 से लेके क्वेश्चन नंबर 6 कवर करेंगे। आप लोग मॉक टेस्ट पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं आईसीएआई के वेबसाइट से, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। तो चलिए बिना किसी देरी के मैं अपने डिस्कशन को शुरू करता हूँ। सबसे पहले हम लोग करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 का ए पार्ट। ये क्वेश्चन आपका पार्टनरशिप अकाउंट से है। कह रहा है Venus and Mercury are partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of three is to two. तो आपको दोनों पार्टनर्स का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दे दिया। The balance sheet of Mercury and Venus as on 31st March 2022 was as follows. तो आपको एक बैलेंस शीट दे रखी है। तो बैलेंस शीट एक बड़ी सिंपल सी बैलेंस शीट है। जब भी आपको इस तरह का सवाल मिले तो आप देख लेना कुछ रिजर्व्स वगैरह तो नहीं है, क्योंकि ये एडमिशन का सवाल है। हम देख लो मार्स वॉज एडमिटेड है ना, तो ये एडमिशन का सवाल है। तो जब भी रिकॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड आपका क्वेश्चन बन जाए तो आप एक बार चेक कर लेना कि आपका कहीं पे भी रिजर्व्स वगैरह कुछ और तो नहीं दे रखा। तो इस क्वेश्चन में तो दे नहीं रखा, तो हमारी बात ही खत्म हो गई। तो कह रहा है Mars was admitted to the firm on the above date on the following terms. He is admitted for 1/6 share in future profits and to introduce a capital of rupees 1 lakh. तो 1/6 शेयर के लिए एडमिट हो रहा है और ये कैपिटल कितने रुपए का लाएगा, 1 लाख रुपए का। The new profit sharing ratio of Venus, Mercury and Mars will be three is to two is to one. तो आपको न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दे दिए। अब जब भी न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दे दे आपको, तो आपको सैक्रिफाइसिंग रेशियो निकालना पड़ेगा। तो आपको पार्टनर्स का गेन या सैक्रिफाइस जो भी है वो निकाल के बेसिकली सैक्रिफाइसिंग रेशियो निकालना पड़ेगा। लेकिन अब इस क्वेश्चन पे देखना, जो न्यू रेशियो दे रखा है उसमें वीनस और मरकरी, उसमें वीनस और मरकरी के बीच का जो शेयर आ रहा है वो आ रहा है three is to two. Venus और मरकरी के बीच का जो शेयर आ रहा है वो आ रहा है थ्री इज टू टू, और जो उनका एग्जिस्टिंग शेयर था वो भी है थ्री इज टू टू। तो यानी कि जो इनके बीच का न्यू रेशियो में जो उनके बीच का आपसी रेशियो है वो इनके ओल्ड रेशियो के ही बराबर है। तो इसमें आपको, अ, सैक्रिफाइस निकालने की जरूरत ही नहीं। इसमें आप जो केस नंबर 1 पढ़ते हो अपने कैलकुलेशन ऑफ न्यू रेशियो का, वो लग जाएगा यहाँ पे, और वहाँ पे शॉर्टकट आ गया। बेसिकली इसमें क्या होता है, सैक्रिफाइसिंग रेशियो आपका ओल्ड रेशियो के बराबर बन जाता है। तो यहाँ पे सैक्रिफाइसिंग रेशियो आपका थ्री इज टू टू ही आएगा। हालाँकि आप कैलकुलेट करके भी चेक कर सकते हो आपका, लेकिन सैक्रिफाइस रेशियो थ्री इज टू टू आएगा। चलिए अब थर्ड पॉइंट पढ़ते हैं। थर्ड पॉइंट, इस थर्ड पॉइंट में मेरे को थोड़ी सी दिक्कतें हैं, मुझे काफी सारी दिक्कतें हैं इस थर्ड पॉइंट में जो आईसीएआई ने डाल रखा है, तो इसको मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, इसको मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। एक बार पढ़ लेता हूँ क्या कह रहा है वो, कहानी क्या कह रहा है। वो कह रहा है Mars is unable to bring cash for his share of goodwill. तो मार्स अपना गुडविल का शेयर कैश में नहीं ला पाया, ऐसा क्वेश्चन आपसे कह रहा है। Partners therefore decide to raise goodwill account in the books of the firm. Partners ने क्या डिसाइड किया कि वो गुडविल को, गुडविल अकाउंट को रेज करेंगे अपनी बुक्स में। और आगे तो मेरे को बहुत ही बेहोश हो गया मैं आगे का पॉइंट पढ़ के। वो कह रहा है they further decide to calculate goodwill on the basis of Mars share in the profits and the capital contribution made by in the firm. In short वो आपसे कह रहा है कि आपको यहाँ पे क्या लगाना है, यहाँ पे आपको लगाना है हिडन गुडविल। आपको बेसिकली हिडन गुडविल की यहाँ पे कैलकुलेशन करनी। अब इस पॉइंट में मुझे बहुत सारी दिक्कतें हैं भाई, बहुत सारी दिक्कतें हैं, एंड क्यों इंस्टीट्यूट ये पॉइंट डाल रहा है मेरे तो बिल्कुल नहीं समझ आया। पहली दिक्कत मैं आपको बताता हूँ, पहली दिक्कत मुझे इस पॉइंट से, decided to raise goodwill account. क्यों इस पॉइंट से मुझे दिक्कत है? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर 26, आप ट्वेल्थ लेवल पर पढ़ते हो भाई, ट्वेल्थ लेवल पे आपको बता दिया जाता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर 26 कहता है कि गुडविल जो बेसिकली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 आपके इंटेंजिबल एसेट से डील करता है, और उसमें जो प्रिंसिपल लेट डाउन है उसके मुताबिक सिर्फ वही गुडविल जिसके लिए कोई कंसिडरेशन दी जाती है, जो रिलायबली मेजर किया जा सकता है, वही गुडविल, वही इंटेंजिबल एसेट आप अपनी बुक्स में रिकॉर्ड करते हो। इन शॉर्ट हम वहाँ पे बोलते थे कि भाई जो परचेज्ड गुडविल है वो ही हम यहाँ पे अपने एसेट में रिकॉर्ड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो गुडविल है वो परचेज्ड गुडविल तो ऑब्वियसली नहीं है, क्योंकि हम यहाँ गुडविल की कैलकुलेशन कर रहे हैं अपने आप, तो ये कहीं ना कहीं इंटरनली जनरेटेड गुडविल है, परचेज्ड गुडविल नहीं है। तो आइडियली आईसीएआई क्यों ये पॉइंट डाल रहा है मेरे तो समझ ही नहीं आया। सबसे मजे की बात यह है कि जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है वो आईसीएआई बनाता है, तो आईसीएआई अपने ही अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का उल्लंघन कर रहा है इस क्वेश्चन में, तो ये पॉइंट तो उनको डालना ही नहीं चाहिए था। लेकिन कहानी यहाँ तक खत्म नहीं होती, एक प्रॉब्लम और हो गई। उसने यहाँ तो बोला कि मार्स अपना शेयर ऑफ गुडविल नहीं ला पाया कैश में, ठीक है नहीं ला पाया तो कोई बात नहीं, लेकिन नीचे उसने हिडन गुडविल निकालने बोल दी। अब हिडन गुडविल की जो कैलकुलेशन करते हैं उसके पीछे हमारा लॉजिक क्या होता है, उसके पीछे हमारा कॉन्सेप्ट क्या कहता है, कहता है हिडन गुडविल में हम ये मानते हैं कहीं ना कहीं कि जो कैपिटल 1 लाख रुपए का, जैसे यहाँ पे जो कैपिटल लाया पार्टनर, उसमें ही कहीं ना कोई गुडविल छुपा हुआ है, उसमें ही गुडविल छुपा हुआ है, उस छुपे गुडविल को हम बाहर निकालते हैं। तो कहीं ना कहीं जो गुड कैश में जो पैसा लेके आता है पार्टनर, जब हिडन गुडविल का हम का कॉन्सेप्ट हमें अप्लाई करना होता है तो उसमें हम ये मानते हैं कि जो गुडविल का शेयर है उसमें कहीं ना कहीं छुपा हुआ है ऑलरेडी, उसी को हम बाहर एक्चुअली निकालते हैं इस पूरी अपनी कैलकुलेशन से, हिडन गुडविल के फॉर्मूला से। तो एक तरफ वह हिडन गुडविल आपको निकालने बोल रहा है, दूसरी तरफ, दूसरी तरफ आप बोल रहा है कि भाई वो अपना गुडविल कैश में लाए नहीं। How is this possible? मेरे तो समझ ही नहीं आया। दोनों पॉइंट्स आपस में एक्चुअली कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। तो ये पॉइंट मेरे हिसाब से टेक्निकली रॉन्ग है, बहुत दिक्कत है। अब क्यों इंस्टीट्यूट ने निकाल डाला हुआ है ये पॉइंट, क्या कर दिया I don't know, पर डाला हुआ है तो हम तो भाई फॉलो करेंगे जो भी उन्होंने बोला है उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे, but I don't agree with this. अब Institute of Chartered Accountants of India ICAI मेरे से ज्यादा विद्वान होगा तो उसके पीछे उनके कोई अपने लॉजिक होंगे जो मेरे समझ नहीं आए। मेरे हिसाब से भाई ये पॉइंट ही टेक्निकली गलत है। टेक्निकली इसमें जो भी पॉइंट दे रखा है मेरे हिसाब से गलत है, बट क्योंकि दे रखा है तो मैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको इसका सोल्यूशन करा दूँगा, डिस्कस कर लूँगा। बट अगेन मैं बार बार कह रहा हूँ, इस पॉइंट पर अगर आपको कंफ्यूजन होती है तो आप मेरे से पूछना मत, क्योंकि मैं खुद ही इस पॉइंट से एग्री नहीं करता। एनीवे, तो इसको मैं कैलकुलेशन और वो सारी चीजें डिस्कस करूँगा और फिर हम लोग देखेंगे इसको भी क्या करना है। अब फोर्थ पॉइंट पे आते हैं हम लोग। फोर्थ पॉइंट पे, फोर्थ पॉइंट कहता है furniture is to be written down by 3480। Furniture को हमें तीन हजार चार सौ अस्सी रुपए से कम करना है। Stock is to be depreciated by 5%, stock को 5% से कम करना है। अब provision is required for debtors at the rate of 5% for bad debt. तो जब भी प्रोविजन फॉर बैड डेट्स या प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स का वो परसेंटेज बोल दे या बनाने को बोल दे, तो अब हमेशा चेक कर लेना कि जो एग्जिस्टिंग बैलेंस शीट है क्या उसमें कोई एग्जिस्टिंग प्रोविजन आ तो नहीं रहा, जैसे इस क्वेश्चन में आ रहा है हमको, तो जो भी हम कैलकुलेशन करेंगे उसके अकॉर्डिंग हमको करनी पड़ेगी। आगे कहता है provision would also be made for outstanding wages for 6240। तो हमें आउटस्टैंडिंग वेजेस की प्रोविजन बनानी है 6240 का, तो बेसिकली एक अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है ये। The value of buildings having appreciated be brought up to rupees one sixteen eight hundred. Buildings की वैल्यू अब एक लाख सोलह आठ सौ हो गई, एग्जिस्टिंग वैल्यू आ रही थी एक लाख चार हजार की, तो कहीं ना कहीं ये बारह हजार आठ सौ रुपए से बढ़ गई। The value of investment is increased by अठारह सौ रुपए। फिफ्थ पॉइंट में कह रहा है it is found that the creditors included a sum of rupees fifty six hundred which is not to be paid off. तो एक क्रेडिटर में हमारी कोई लाइबिलिटी जो हमें अब नहीं पे करनी, तो इन शॉर्ट फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट में जो सारी चीजें दे रखी है ये रिलेट करती है आपकी रीवैल्यूएशन अकाउंट से। ये आपको रीवैल्यूएशन अकाउंट से सारे रिलेटेड पॉइंट्स दे रखे हैं। क्वेश्चन आपसे मांग क्या रहा है, prepare the following, revaluation account बनाओ, <clears throat> रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाओ, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाओ और balance sheet of new partnership firm यानी रिकॉन्स्टिट्यूटेड बैलेंस शीट आपसे बनाने बोल रहा है। और इस क्वेश्चन की वेटेज आप नीचे चेक करना, 15 नंबर की वेटेज है इस क्वेश्चन की। तो एक ये गुडविल वाला पॉइंट छोड़ दूँ तो इसके अलावा जो सारे मेन जो क्वेश्चन है आपका ट्वेल्थ लेवल का क्वेश्चन है, और इस तरह का इस लेंथ का क्वेश्चन जो होता है आपका कहीं ना कहीं आठ नंबर में आया करता था आपकी ट्वेल्थ में, लेकिन यहाँ उसने आपसे पंद्रह नंबर में पूछ रखा है। एनीवे anyway, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो मैं डिटेल में बहुत सॉल्व नहीं करूँगा, सारी कैलकुलेशंस और सारे जो कॉन्सेप्ट है वो डिस्कस करता रहूँगा और आपको सजेस्टेड आंसर दिखाता रहूँगा। तो सबसे पहले तो हम लोग रिवैल्यूएशन अकाउंट के पॉइंट से डील कर लेते हैं। रिवैल्यूएशन अकाउंट का जो पॉइंट है <coughs> उसमें देखो सबसे पहले उसने फर्नीचर बोला है तीन हजार चार सौ अस्सी से कम करना है, तो एक एसेट को हमको कम करना है, तो ये लॉस हो गया। रिवैल्यूएशन अकाउंट आपको याद होगा एक नॉमिनल अकाउंट होता है जिसमें नुकसान को हम डेबिट साइड पे दिखाते हैं और फायदे को, फायदों को हम लोग सारे क्रेडिट साइड दिखाते हैं। तो पहला जो फर्नीचर कम हो रहा है तीन हजार चार सौ, चार सौ अस्सी से, ये एक नुकसान है, तो इसको हम लोग दिखा देंगे अपने रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड पे, ये ठीक है। तो ये आ गया पहली बात डेबिट साइड पे। फिर क्या आता है कि stock is to be depreciated by पांच परसेंट, तो स्टॉक आपको पांच परसेंट से कम करना है। तो यहाँ पे स्टॉक एटी फाइव सिक्स हंड्रेड का दिया हुआ है, तो इसका जरा पांच परसेंट आप निकाल के देखना कितना आ रहा है। तो ये आ रहा होगा eighty five six hundred into five percent, तो ये आ रहा है four two eight zero, four two eight zero, यानी हमें स्टॉक फोर टू एट जीरो से कम करना है। तो चेक कर लो एक बार, यही कर रखा है, फोर टू एट जीरो से हमने स्टॉक को कम कर रखा है। एसेट कम हो रही है, नुकसान है, तो रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड पे आ जाएगा। इसके अलावा और क्या कह रहा है वो आपसे, वो कह रहा है <clears throat> प्रोविजन बनाना है पांच परसेंट फॉर बैड डेट्स का। तो प्रोविजन हमेशा याद रखना ग्रॉस डेटर्स का कैलकुलेट होता है, तो यहाँ पे इसका पांच परसेंट निकाल लेना, तो ये आ रहा होगा स-, अ, कितना, सात हजार रुपये आ रहा है। तो सात हजार रुपये का हमें प्रोविजन बनाना है, लेकिन एग्जिस्टिंग प्रोविजन अभी आठ सौ रुपये की है, तो यानी कि हमको प्रोविजन को बढ़ाना पड़ेगा छह हजार दो सौ रुपये से। तो प्रोविजन बढ़ाना बेसिकली लाइबिलिटी बढ़ाना हो गया, तो ये भी एक नुकसान है, तो ये भी रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड पे आ जाएगा। तो यहां से आप चेक कर सकते हो छह हजार दो सौ रुपये से हमने अपना प्रोविजन बढ़ा दिया। अगला पॉइंट है बिल्डिंग का। तो बिल्डिंग की उसने जैसे कि बोला था कि वैल्यू अब एक लाख सोलह आठ सौ हो गई है, एग्जिस्टिंग वैल्यू एक लाख चार हजार थी, यानी अब बिल्डिंग की जो वैल्यू है वो बारह हजार आठ सौ रुपये से बढ़ गई, वो बारह हजार आठ सौ रुपये से बढ़ गई। तो अब ये एसेट की वैल्यू बढ़ रही है, तो ये एक फायदा है, फायदे को हम रिवैल्यूएशन के क्रेडिट साइड पे दिखा देंगे। इसके बाद कहता है अ, अगले पॉइंट में कि इन्वेस्टमेंट की जो वैल्यू है वो तो सीधा उसने बोल दिया अठारह सौ रुपये से हमें बढ़ानी है, तो ये भी एक फायदा है, इसको भी हम दिखा देंगे अपने रिवैल्यूएशन के क्रेडिट साइड पे। और लास्ट पॉइंट पे उसने बोला था it is found that creditors included a sum of fifty six hundred which is not to be paid, यानी एक लाइबिलिटी हमारी जो अब हमें पे नहीं करनी, यानी अब हमारी एक लाइबिलिटी कम हो रही है, तो लाइबिलिटी कम होना एक फायदा ही है, तो ये भी मैं दिखा दूंगा रिवैल्यूएशन के क्रेडिट साइड पे, और मेरी बात खत्म हो जाएगी, फिफ्टी सिक्स हंड्रेड बात खत्म।
अब जो है अपना जो कॉन्ट्रोवर्शियल जो पॉइंट है इस क्वेश्चन का मेरे हिसाब से उस पर मैं आता हूँ। तो पहले मैं एक काम करता हूँ, इसमें कैसे करना चाहिए था, इसमें क्या पॉइंट होना चाहिए था, पहले मैं वो डिस्कस करता हूँ और फिर आईसीएआई ने जो क्वेश्चन में डाल रखा है उसके क्वेश्चन के इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग हमें क्या करना है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो दोनों काम के लिए मुझे सबसे पहले हिडन गुडविल की कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। दोनों पॉइंट के लिए मुझे हिडन गुडविल की कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले मैं हिडन गुडविल की कैलकुलेशन कर लेता हूँ। तो हिडन गुडविल निकालना बहुत सिंपल है भाई। सबसे पहले आपको निकालना होता है टोटल कैपिटल, इसको मैं बोल देता हूँ including goodwill, including goodwill, total capital including goodwill, जो हम निकालते हैं on the basis of new partners capital, जो न्यू पार्टनर कैपिटल लेके आया उसके बेसिस पे हम निकालते हैं। तो कैसे निकालते हैं, तो पार्टनर एक लाख रुपए का कैपिटल लेके आया और इसका जो प्रॉफिट शेयर है वो वन बाय सिक्स है, तो हम इसको लेके इसको रेसिप्रोकल ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो एक लाख रुपए का कैपिटल लाया, तो अगर इसको मैं रेसिप्रोकल ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर दूँगा तो ये मेरा आ जाएगा कितना, छह लाख रुपए। लेकिन मेरी एक्चुअली में टोटल कैपिटल है कितनी, तो इसको मैं बोल देता हूँ टोटल कैपिटल एक्सक्लूडिंग गुडविल। ठीक है, इसको यहाँ नेटवर्थ भी बोल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ टोटल कैपिटल ही बोल रहा हूँ, कोई भी आप टर्म यूज कर सकते हो। तो ये मैं बता देता हूँ कितना है भाई टोटल कैपिटल एक्सक्लूडिंग गुडविल। तो इसके लिए आप इधर आ जाओ, इसके लिए आप इधर आ जाओ। तो टोटल कैपिटल दोनों पार्टनर्स की तीन लाख बीस हजार की दे रखी, टोटल कैपिटल तीन लाख बीस हजार की दे रखी है एग्जिस्टिंग पार्टनर्स की, पुराने पार्टनर्स की, प्लस इसमें आप कर दोगे न्यू पार्टनर का कैपिटल ऐड, तो टोटल कैपिटल होगी कितनी, इधर आ जाते हैं वापस, तीन लाख बीस हजार प्लस एक लाख, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा चार लाख बीस हजार, चार लाख बीस हजार। तो मेरी हिडन गुडविल कितनी आ गई, ये आ गई एक लाख अस्सी हजार। ठीक है, तो ये हिडन गुडविल है, ध्यान रखना ये फर्म की गुडविल है, ये पूरी फर्म की गुडविल है, क्योंकि हमने टोटल कैपिटल लेके, मतलब टोटल टोटलिटी में सारी फिगर्स लेके किया, तो टोटल फर्म की गुडविल है। इसमें आ, नए पार्टनर का शेयर कितना होना चाहिए था, क्या नाम था भाई नए पार्टनर का, मार्स है ना, प्लैनेट्स के नाम दे रखे बेसिकली इन्होंने। तो बेसिकली इसमें मार्स का क्या शेयर होना चाहिए था या क्या शेयर बनता है, एक लाख अस्सी हजार का one by six, one by six, तो थर्टी थाउजेंड ये मेरा <coughs> मार्स का शेयर बनता है। और सैक्रिफाइसिंग रेशियो तो मैंने आपको बता ही दिया कितनी हमने बोली, three is to two, three is to two. अब इसमें कहानी होनी क्या चाहिए थी, तो सबसे पहली एंट्री तो हम करते bank account debit to Mars capital. तो कितने रुपए लेके आया कैश में बेसिकली मार्स, ये लाया एक लाख, एक लाख रुपए। अब जो हमारा हिडन गुडविल का कॉन्सेप्ट होता है, उसके पीछे का जो कहानी होती है या हमारी थिंकिंग होती है, वो होती ही यही है कि हिडन गुडविल में क्या है, छुपा हुआ, छुपा हुआ गुडविल है। तो यानी जो एक लाख रुपए का पैसा लेके आया पार्टनर, इसमें कहीं ना कहीं ये तीस हजार का इसका शेयर ऑलरेडी छिपा हुआ है। तो हम इसके बाद इसकी एंट्री करते क्या है, सेकंड एंट्री, हम स्ट्रेट फॉरवर्ड गुडविल एडजस्टमेंट की गेनिंग टू सैक्रिफाइसिंग वाली जो एंट्री होती है वो कर लेते हैं। तो इसकी एंट्री एक्चुअली जो बनती हमारी, वो बनती Mars capital account debit thirty thousand, है ना, यानी हम एक लाख रुपए के टोटल कैपिटल में से उसका गुडविल का जो पार्ट है वो निकाल देते बाहर, और फिर इसको हम लोग सैक्रिफाइसिंग रेशियो में दे देते पुराने पार्टनर्स को। यानी <clears throat> Venus का पहले नाम है ना, तो मैं वीनस लिखता हूं पहले, वीनस, इसको वीनस लिखता है पहले, तो Venus capital account to Mercury's capital account, इसको हम लोग सैक्रिफाइसिंग रेशियो में बांट देते, जो कि आता कितना, अट्ठारह हजार और बारह हजार, अट्ठारह हजार और बारह हजार। ये होना चाहिए था, ये होना चाहिए था आइडली इस क्वेश्चन में। ना ही उसने बोलना चाहिए था कि गुडविल रेज करना है, ना ही उसने क्वेश्चन में बोलना चाहिए था कि नया पार्टनर गुडविल कैश में लाया ही नहीं। इतनी कहानी होनी चाहिए थी। और अगर उसको ये बोलना भी था कि वो गुडविल कैश में नहीं लाया, तो फिर उसको हिडन गुडविल की कहानी बतानी ही नहीं चाहिए थी, फिर उसको स्ट्रेट फॉरवर्ड या तो गुडविल की वैल्यू बता देनी चाहिए थी, फिर हम लोग उसको अकॉर्डिंगली लेके चलते हैं। लेकिन क्योंकि हिडन गुडविल में मैंने आपको क्या बोला कि हम ऑलरेडी मानते ही हैं कि जो कैश लाता है पार्टनर उसमें गुडविल का शेयर कहीं ना कहीं छुपा हुआ होता है। तो आप एक तरफ कह रहे हो कि गुडविल का शेयर उसमें छुपा हुआ है, दूसरी तरफ आप, आप कह रहे हो कि गुडविल वो लाया ही नहीं, तो दोनों तो बहुत ही कॉन्ट्राडिक्टरी बातें हो गई। तो I don't agree with this. और दूसरा गुडविल रेस करने वाला पॉइंट भी इसमें होना ही नहीं चाहिए था। गुडविल रेस करने वाला पॉइंट तो होना ही नहीं चाहिए क्योंकि वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का उल्लंघन है। तो एनीवे क्वेश्चन ने क्या बोला, क्वेश्चन ने अब ये बोला, ये सही होना चाहिए था जो मेरे हिसाब से आपका आंसर बनना चाहिए था। लेकिन क्योंकि क्वेश्चन ने क्या बोला कि पार्टनर नया अपना गुडविल का शेयर लाया ही नहीं और साथ ही साथ आपको गुडविल रेस करना है अपने बुक्स में, तो यानी कि क्वेश्चन की इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग हमको ये एंट्री करनी ही नहीं, ये एंट्री हमको करनी ही नहीं। इसकी जगह हमें क्या एंट्री करनी है, मैं रेड से लिखूंगा क्योंकि ये गलत काम हम एक्चुअली कर रहे हैं मेरे हिसाब से। तो गुडविल अकाउंट उसने रेस करने बोला है, तो हम यहाँ पे गुडविल अकाउंट रेस कर देंगे। तो गुडविल तो पूरी फर्म का है, गुडविल तो पूरी फर्म का है, तो पूरी फर्म का गुडविल कितना बन रहा है, एक लाख अस्सी हजार का। तो एक लाख अस्सी हजार का हम गुडविल अपना रेस कर देंगे बुक्स में।
और ये किस, किसको क्रेडिट करेंगे हम? पुराने पार्टनर्स को ही क्रेडिट करेंगे, तो to Venus capital, to Mercury's capital, to Mercury's capital. इसको हम लोग सैक्रिफाइसिंग रेशियो में ही रेस कर लेंगे, तो थ्री इस टू टू का सैक्रिफाइसिंग रेशियो है, तो इसको जब थ्री इस टू टू में बांटोगे तो कितना बढ़ जाएगा भाई? <clears throat> बांट देता हूं इसको थ्री इस टू टू में, एक लाख अस्सी डिवाइड बाय पांच, इसका आ रहा है एक लाख आठ और इसका आ रहा है सेवेंटी टू थाउजेंड। ठीक है, तो क्वेश्चन के इंस्ट्रक्शन के हिसाब से हमको एक्चुअली में करनी पड़ेगी ये एंट्री, ये एंट्री करनी पड़ेगी। अब एक बार सोल्यूशन में चेक कर लेना, सोल्यूशन में चेक कर लेना, यही कर रखा है इन्होंने। देखो इन्होंने गुडविल अकाउंट रेस कर लिया, उन्होंने गुडविल अकाउंट रेस कर दिया और इसको सैक्रिफाइसिंग रेशियो में क्रेडिट कर दिया पुराने पार्टनर्स में, और नई बैलेंस शीट में उन्होंने इस गुडविल को दिखा दिया, which is not correct. बार बार कह रहा हूं, which is not correct. Simple A S twenty six का ये वायलेशन कर रहे हैं हम लोग उठ के, हम लोग क्लियरली ए एस ट्वेंटी सिक्स का वायलेशन कर रहे हैं, बट करना पड़ रहा है क्योंकि क्वेश्चन बोल रहा है। अच्छा, एक पॉइंट और में से मिस हो गया मेरे ख्याल से, जब मैंने रिवैल्यूएशन अकाउंट डिस्कस किया तो बस जल्दी जल्दी में मैंने सारी एडजस्टमेंट्स और कैलकुलेशंस डिस्कस कर ली। इसमें एक्चुअली में एक छोटा सा पॉइंट बोलना भूल गया कि यहाँ पे जो डेबिट क्रेडिट का टोटल आ रहा था रिवैल्यूएशन अकाउंट में वो सेम ही आ रहा था, यानी कोई भी प्रॉफिट या लॉस नहीं बच रहा था। ठीक है, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट आपने बना तो दिया बट उसमें ना ही कोई प्रॉफिट बच रहा है ना कोई, ना ही कोई लॉस बच रहा है, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट में सिर्फ इतना ही करना था, तो ये मेरे से मिस हो गया था। तो एनीवे कोई बात नहीं, अब मैं वापस से आ जाता हूँ। तो अब जो एक्चुअली गुडविल के हमने काम इसमें किया है वो यही किया है। तो पहली एंट्री तो यही करी है, देखो पहली एंट्री तो यही करी है क्योंकि कैपिटल तो वो लाया है तो उसको तो हम चेंज नहीं कर सकते, तो पहली एंट्री तो हमारी यही बनी है, ये वाली, है ना। तो bank account debit to Mars capital account यही इसमें कर रखा है, बस उन्होंने कैश अकाउंट में ले रखा है क्योंकि शायद बैलेंस शीट में क्या दे रखा है भाई, बैलेंस शीट में कैश दे रखा है, बैंक दे रखा है। अच्छा, तो बैलेंस शीट में उसने क्योंकि कैश दे रखा है तो चलो हम भी एंट्री कैश में कर लेंगे, तो यहां मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। तो उन्होंने ये कैश में कैपिटल क्रेडिट कर दिया मार्स में, और बाकी उन्होंने गुडविल की जो मैंने आपको एंट्री बताई रेस करने की, वो एंट्री यहाँ पे दिखा दी। ये काम इसमें करना था as per instructions of question. ठीक है, तो बस मेन तो देखो यही काम था, रिवैल्यूएशन डिस्कस हो गया, गुडविल डिस्कस हो गया, अब तो कुछ नहीं बचा। रिकॉन्स्टिट्यूटेड, रिकॉन्स्टिट्यूटेड बैलेंस शीट तो आप बना ही सकते हो। तो बैलेंस शीट में हम सबसे पहले क्या, इसमें क्या है कि कैपिटल अकाउंट को क्लोज कर देंगे और कैपिटल अकाउंट के क्लोजिंग बैलेंसेस हम निकाल लेंगे, कैपिटल अकाउंट के क्लोजिंग बैलेंसेस निकाल लेंगे और नई बैलेंस शीट में इसको डाल देंगे।
ठीक है, ये आ जाएगा हमारा टोटल कैपिटल। इसके अलावा ज-, हम जो बाकी सारी चीजें हैं एज पर, अ, जो गिवन बैलेंस शीट है वो डालेंगे। सिर्फ ध्यान क्या रखना है कि जो भी रीवैल्यूएशन हमने करी है, जैसे बिल्डिंग को हमने बढ़ा दिया, फर्नीचर को हमने कम किया, स्टॉक को भी हमने कम किया, प्रोविजन हमने बढ़ा दिया, प्रोविजन हमने बढ़ा दिया, इसके अलावा इन्वेस्टमेंट भी बढ़ाई, ठीक है, और, और, और क्रेडिटर्स कम हो गए, एक नई प्रो-, अ, लाइबिलिटी आ गई थी, ये हमने यहाँ पे दिखा दी। इसके अलावा कैश जो था, कैश भी बढ़ गया एक लाख रुपए से, क्योंकि जो कैश लेके आया नया पार्टनर तो उस अमाउंट से कैश मेरा बढ़ गया। तो ये सारी चीजें हम लोग डाल देंगे और इसके अलावा जो गिवन बैलेंस शीट है उसके अकॉर्डिंग हम बैलेंस शीट बना देंगे। बैलेंस शीट तो आपकी मैच हो जाएगी, वहाँ कोई दिक्कत नहीं है, बट जो कॉन्सेप्ट है गुडविल का स्पेसिफिकली वो इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। तो मैंने अपनी तरफ से पूरा अपनी विचार दे दिया आपको और अपनी सारी बात बोल दी। तो इस पॉइंट में अगर आपको एक्चुअली कंफ्यूजन आता है कि क्या है क्यों है, तो आप मेरे से डाउट नहीं मत रेज करना, क्योंकि मैं खुद ही इस पॉइंट से थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत क्या अच्छे से एग्री नहीं करता, ठीक है। I hope अपनी तरफ से फिर भी मैंने कोशिश की कि आपको सारी चीजों की क्लैरिटी दे पाऊँ, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपको मैं दे पाऊँ। तो ये मेरा क्वेश्चन खत्म हो गया। अब मैं फटाफट से बढ़ता हूँ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर का बी पार्ट। तो ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, पढ़ना इस क्वेश्चन को। Miss Nidhi is engaged in business of selling magazines. Several of her customers pay money in advance for subscribing his magazines. Information, his magazines, Miss Nidhi है लेकिन his magazines हो रहा है, चलो कोई बात, प्रिंटिंग मिस्टेक्स तो बहुत है, तो ये हिज नहीं हर होना चाहिए था, बट चलो हम इतनी सी प्रिंटिंग मिस्टेक को तो माफ कर ही सकते हैं। एनीवे आगे कहता है information related to year ended thirty first March two thousand twenty two has been given below. तो क्या क्या इंफॉर्मेशन दे रखी है, <clears throat> कह रहा है on first April two thousand twenty one he had a balance of rupees six lakhs advance from customers on which of which rupees four lakh fifty thousand is related to the year two thousand twenty twenty one. एक मिनट, बाप रे, एक और प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो इस प्रिंटिंग मिस्टेक को भी ठीक कर देते हैं। जो हमें जिस अकाउंटिंग ईयर के लिए हमें कैलकुलेशन करनी है वो है two thousand twenty one twenty two as per question. तो यहाँ पे जो उसने टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन दे दिया ये गलत है, तो काफी सारी प्रिंटिंग मिस्टेक दिख रही है मुझे इस वाले मॉक टेस्ट में, तो दिस इज रॉन्ग। पतले पेन से लिखते हैं इसको, नहीं तो बाकी सारी इंफॉर्मेशन छुप जाएगी।
तो ये गलत हो गया, इसको काट देना, ये होना चाहिए 2021-22 और ये होना चाहिए 2022-23। ठीक है, तो एक करेक्शन आप अपने पास नोट कर लेना। ये भी गलत है भाई, तो कॉपी पेस्ट तो करा इन्होंने इधर उधर से, लेकिन चीजों को अपडेट करना भूल गए। ठीक है, चलिए अब मैं क्वेश्चन दोबारा से इस, इस लाइन को स्टार्टिंग से पढ़ता हूं फटाफट से। तो कह रहा है on first April 2021 he had a balance of rupees 6 lakhs advance from customers, uh, from customers of which rupees four lakh fifty thousand is related to year 2021-22। यानी कि ओपनिंग डेट पे हमारे पास कुछ एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स थे। एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स एक लाइबिलिटी होती है, याद रखना, एक प्रकार से आप कह सकते हो वो एक अनअर्न्ड इनकम होता है। तो एक हमारी एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स की ओपनिंग बैलेंस में आ रहा था, अ, कितना आ रहा था, 6 लाख रुपए। कहता है उसमें से जो 4.5 लाख है वो करंट ईयर से रिलेट करता है। तो करंट ईयर की जो इनकम है वो इस एडवांस में से वो 4.5 लाख रुपए की है, ये वो 4.5 लाख रुपए की है। और रिमेनिंग जो है, यानी रिमेनिंग 1.5 लाख रुपए जो है वो 2022 20, 21 22 की है, सॉरी सॉरी 2022-23 की है, यानी नेक्स्ट ईयर की है। तो वो अभी भी मेरे लिए लाइबिलिटी खड़ी रहेगी। दिखा दूंगा इसको क्या करना है। During the year 2021-22 she made cash sales of rupees 15 lakh. तो इसके अलावा 15 लाख की कैश सेल्स हुई। You are required to compute total income for the year 2000, ये भी देखो गलत है, मेजर गलती है, उम्मीद करना भाई आपके एग्जाम में ऐसी गलती वो ना दे दे। 2021-22, ठीक है, तो ये 2021-22 होना चाहिए। तो कह रहा है कि करंट ईयर यानी 2021-22 की आप लोग टोटल इनकम निकालो। तो टोटल इनकम आप कैसे निकालोगे? तो टोटल इनकम निकालने के लिए आपको कहां करूं इसको, मैं इधर कर देता हूं। तो टोटल इनकम आपको निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम्म, इसके लिए आपको सबसे पहले एडवांस फ्रॉम कस्टमर का अकाउंट बनाना पड़ेगा। एडवांस फ्रॉम कस्टमर, तो इसमें सबसे पहले उसने ओपनिंग बैलेंस दे रखा था by balance BD, by balance BD उसने 6 लाख रुपए का दिया था। क्या उसने क्वेश्चन में क्लोजिंग बैलेंस भी दे रखा है क्या? इधर आ जाते हैं। <clears throat> हाँ, उसने देखना नीचे सेकंड पॉइंट पे उसने बोल रखा, बोल रखा है कि आपको एडवांस फ्रॉम कस्टमर्स का जो क्लोजिंग बैलेंस है, क्लोजिंग बैलेंस है वो कितना है, 5,10,000 का, 5,10,000 का।
तो क्लोजिंग बैलेंस हो गया इधर टू बैलेंस सीडी पांच लाख दस हजार, ठीक है। इसके अलावा वो कहता है वो छह लाख रुपए में से करंट ईयर की सेल, मतलब करंट ईयर की इनकम कितनी बनती है, साढ़े चार लाख की। तो छह लाख में से हम करंट ईयर में सेल्स रिकॉर्ड कर देंगे, ठीक है। तो एक कहीं ना कहीं साढ़े चार लाख की आप क्रेडिट सेल्स मान लो रिकॉर्ड कर दोगे, तो हम लिख देंगे टू सेल्स अकाउंट, ठीक है। साढ़े चार लाख की हम सेल्स को रिकॉग्नाइज कर देंगे यहाँ पे। तो अब मेरा यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस बचेगा इधर, यहां मेरा क्लोजिंग बैलेंस बचेगा, इसको मैं बोल दूंगा बाय कैश, यानी करंट ईयर में मुझे एक्चुअली में कितना कैश रिसीव हुआ। तो ये कितना आएगा भाई, टोटल कितना आ रहा है यार, है नौ लाख साठ हजार, नौ लाख साठ हजार। तो बैलेंसिंग फिगर मेरी कितनी बच गई, बैलेंसिंग फिगर बच गई तीन लाख साठ हजार, तीन लाख साठ हजार की मेरी बैलेंस, बैलेंसिंग फिगर बच गई। तो क्वेश्चन ने सबसे पहले आपसे बोला था कि कितनी करंट ईयर की इनकम बनेगी, current year income, current year की इनकम कितनी बनेगी, तो कितनी बनेगी, एक तो <clears throat> sales relating to current year, यानी ये साढ़े चार लाख रुपए जो करंट ईयर का इनकम है साढ़े चार लाख की, ये हो जाएगी एक तो। और इसके अलावा हमने कैश सेल्स भी कर रखी है, प्लस कैश सेल्स, क्योंकि ये कैश सेल्स भी तो मेरी इनकम ही होती है, तो कैश सेल्स भी मेरी करंट ईयर की इनकम हो जाएगी। तो कितनी दे रखी है कैश सेल्स, पंद्रह लाख, पंद्रह लाख की कैश सेल्स आपको दे रखी है, तो पंद्रह लाख इसमें मैं ऐड कर दूं। तो करंट ईयर की इनकम मेरी निकल के आ जाएगी nineteen lakh fifty thousand, nineteen lakh fifty thousand. ये हो गया मेरा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट। इसके अलावा क्वेश्चन ने सेकेंड पार्ट में आपसे मांगा है कि आप निकालो कि टोटल मनी कितना रिसीव हुआ, यानी साल के दौरान मुझे टोटल कितना कैश रिसीव हुआ। तो कितना कैश रिसीव हुआ ये तो बहुत सिंपल हो गया, मैंने कैलकुलेशन तो ऑलरेडी कर दी। तो एक तो <clears throat> cash received during current year, current year में हमें कितना कैश रिसीव हुआ, तो एक तो ले लोगे क्या, cash receive from customer, cash receive from customers, ये कितना है, ये मैंने यहां पे निकाला था बैलेंसिंग फिगर तीन लाख साठ हजार ये, ठीक है। तो एक तो ये तीन लाख साठ हजार आ जाएगा।
Three lakh sixty thousand plus भाई जो कैश सेल्स हमने करी, तो कैश सेल्स करी तो उससे भी तो मेरे को कैश मिला, तो वो भी तो यहाँ जोड़ना चाहिए। तो कितनी की कैश सेल्स करी? पंद्रह लाख की, तो पंद्रह लाख हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो टोटल मुझे साल के दौरान कितना कैश मिला? अट्ठारह लाख साठ हजार। ये हो गया मेरा सेकंड पार्ट का आंसर। ठीक है, तो आप इस आंसर को मिला देना, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, सेम वे में ही कराए आईसीएआई ने, बिल्कुल ठीक ठीक। तो सबसे पहले उन्नीस लाख पचास हजार का मेरा वो आ गया, क्या बोलते हैं, करंट ईयर की इनकम आ गई या करंट ईयर की सेल्स आ गई, और अट्ठारह लाख साठ हजार का मेरा कैश रिसीव आ गया साल का। ठीक है, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अच्छा, बहुत बच्चों को हो सकता है समझ ही ना आएगी कौन से चैप्टर का क्वेश्चन बोलोगे आप ये, तो ये आपका हो गया आपका फाइनल अकाउंट्स का क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये फाइनल अकाउंट्स का कहीं ना कहीं क्वेश्चन है। ठीक है, तो सिंपल पाँच नंबर का सवाल था ये, तो और इजीली हमने कर लिया। अब हम फटाफट से क्वेश्चन नंबर फाइव पे बढ़ते हैं। अब करना आपको क्वेश्चन नंबर फाइव का ए पार्ट। क्वेश्चन नंबर फाइव का ए पार्ट कह रहे हैं new state society showed the following position as on thirty first March two thousand twenty one. तो इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस की आपको बेसिकली नीचे एक बैलेंस शीट दे रखी है, आपको बैलेंस शीट दे रखी है। <clears throat> तो बैलेंस शीट सिंपल है, इसमें देखना आपको कैपिटल फंड भी दे रखा है, कैपिटल फंड दे रखा है, बाकी सारी चीजें दे रखी है। इसके अलावा आपको दे, दे रखा है नीचे क्या, receipts and payments account, receipts and payments account for the year ended thirty first March two thousand twenty two, यानी साल हमारा खत्म हो रहा है इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को, और जो बैलेंस शीट आपको दे रखी है वो दे रखी है इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस की। That means ये आपको भगवान का आशीर्वाद दे रखा है, आपको ये ओपनिंग बैलेंस शीट दे रखी है, आपको ओपनिंग बैलेंस शीट आपको दे रखी है। ठीक है, एनपीओ का सवाल है बेसिकली, तो ओपनिंग बैलेंस शीट दे दी और इसके अलावा आपको रिसिप्ट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट दे दिया। तो आप चेक भी कर लेना, रिसिप्ट्स एंड पेमेंट अकाउंट पे उसने ओपनिंग बैलेंस में कैश एट बैंक पचास और कैश कैश इन हैंड पचास दे रखा है, और ओपनिंग बैलेंस शीट में ये मैच हो रहा है यहाँ से। ठीक है, तो इसके अलावा आपको बड़ी सी एक रिसिप्ट्स एंड पेमेंट अकाउंट दे रखा है। तो अभी मैं नीचे आ जाता हूँ और नीचे वो क्या बोल रहा है आपसे, वो कह रहा है you are required to prepare income and expenditure account for the year ended thirty first March two thousand twenty two after making following adjustments. तो आपसे वो खाली इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट मांग रहा है। Membership subscription, membership subscription included rupees twenty thousand received in advance. तो हमको सब्सक्रिप्शन मिली कितनी साल में, ये रही रिसिप्ट साइड में आपको दे रखा है चार लाख की सब्सक्रिप्शन मिली। इसमें से वो कह रहा है कि जो बीस हजार की सब्सक्रिप्शन है वो एडवांस में मिली है। कह रहा, आगे कह रहा है provide for outstanding rent rupees आठ हजार and outstanding salaries rupees six thousand. तो आउटस्टैंडिंग रेंट और आउटस्टैंडिंग सैलरीज आपको इसकी एडजस्टमेंट करनी है। उसके अलावा कहता है books are to be depreciated at ten percent including additions. अब आप यहां पे गौर करना, ये अच्छा पॉइंट है।
ये अच्छा पॉइंट है, इसमें मैं स्टार मार्क कर लेता हूँ। इसमें उसने जो डेप्रिसिएशन का रेट बता रखा है वो टेन परसेंट का बता रखा है। इसने आप देखना वर्ड पर एनम कहीं नहीं लिखा, पर एनम वर्ड इसमें कहीं भी, भी लिखा ही नहीं, फ्लैट टेन परसेंट उसने बता रखा है। तो इसमें हमें जो डेप्रिसिएशन की कैलकुलेशन करनी है वो फ्लैट रेट पे करनी है, कोई भी टाइम बेसिस की हमको एडजस्टमेंट यहाँ पे नहीं करनी, ठीक है। तो कह रहा है books are to be depreciated at the rate of ten percent including additions, including additions यानी साल के दौरान जो नई बुक्स खरीदी उस पर भी हम टेन परसेंट का डेप्रिसिएशन निकालेंगे। तो आप देख लेना क्या बुक्स हमने खरीदी है, यस बुक्स हमने परचेज कर रखी है, ये रही। <clears throat> चलो इसके अलावा कहता है electrical fittings and furnitures are also be also to be depreciated, depreciated at the same rate. तो इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स और फर्नीचर पे भी आपको दस परसेंट का डेप्रिसिएशन निकालना है। तो ये फिगर आप कहां से ले लोगे, आप ओपनिंग बैलेंस शीट से ले लोगे। तो इस पे भी आपको टेन परसेंट का डेप्रिसिएशन निकालना है। seventy five percent of the entrance fees is to be calculate, is to be capitalize. तो आपको एंट्रेंस फीस कितनी मिली है साल में, सिक्सटी थाउजेंड की। तो कह रहा है इसमें से सेवेंटी फाइव परसेंट हमें कैपिटलाइज करनी है। तो जो एंट्रेंस फीस कैपिटलाइज करते हैं वो हम लोग डायरेक्टली कैपिटल फंड पे ऐड कर देते हैं, और बची हुई बेसिकली जो एंट्रेंस फीस होगी उसको हम लोग रेवेन्यू रिसिप्ट की तरह ट्रीट करेंगे, उसको हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में लेके जाएंगे। तो ये आपका सवाल है। इस सवाल की तरह वेटेज आप देखना कितना है, पंद्रह नंबर की आपकी वेटेज है इस सवाल की। और सवाल में आपसे वो खाली इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट मांग रहा है, बैलेंस शीट भी नहीं मांग रहा। इसके अलावा आपको ओपनिंग बैलेंस शीट भी उसने निकाल के दे रखी है, तो आपको सारा काम करके दे रखा है उसने। एडजस्टमेंट्स भी बहुत ज्यादा है नहीं इसमें, सिंपल है आपकी। अच्छा एक पॉइंट और है मेरे ख्याल से इस क्वेश्चन में, नीचे एक पॉइंट और है। वो कह रहा है interest on securities is to be calculated at the rate of five percent per annum including purchases made on first October two thousand twenty one for rupees eighty thousand. तो पहली बात यहां पे देखना उसने पर एनम वर्ड यूज कर रखा है, यहाँ पे उसने पर एनम वर्ड यूज कर रखा है। तो इंटरेस्ट की जो हम कैलकुलेशन करेंगे वो टाइम बेसिस पे होगी। और कह रहा है हमने कुछ नई परचेजेस करी फर्स्ट अक्टूबर को, कितने रुपए की, अस्सी हजार की। ये आपको दे भी रखा है, देखो ये आपको रिसिप्ट्स एंड पेमेंट में दे रखा है, कहाँ है ये रहा, अस्सी हजार की परचेजेस उसने यहाँ पे भी दे रखी। तो बेसिकली आपको ओपनिंग बैलेंस भी दे रखा है इन्वेस्टमेंट का, ओपनिंग बैलेंस शीट में जो आ रहा है वो ओपनिंग बैलेंस है, तो इस पे पूरे साल का हम लोग इंटरेस्ट निकाल लेंगे। इसके अलावा आपको इन्वेस्टमेंट परचेज दिखा, दिखा रखी है एक अक्टूबर की, तो यहाँ पे हम लोग छह महीने का इंटरेस्ट अस्सी हजार पे निकाल लेंगे। तो अब हो गया आपका सवाल पूरा खत्म। फटाफट से डिस्कस कर लेता हूँ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है वैसे तो ये, है ना, ये तो ट्वेल्थ लेवल के हिसाब से भी इजी क्वेश्चन है मेरे हिसाब से। चलो तो यहाँ देखना, तो फटाफट से देखना, हम खाली मैं एडजस्टमेंट्स डिस्कस करता हूँ, खाली मैं पहले एडजस्टमेंट्स डिस्कस करता हूँ। तो पहले उसने डेप्रिसिएशन की बात करी थी या पहले उसने मेंबरशिप सब्सक्रिप्शन की बात करी थी, तो कितनी सब्सक्रिप्शन हम क्रेडिट करेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर में, कितनी करेंगे? तो कितनी मिली हमको साल के दौरान? हमको मिली 4 लाख की सब्सक्रिप्शन, लेकिन इस 4 लाख में से कुछ हमें एडवांस मिली 20,000 की, 20,000 का हमको कुछ एडवांस मिला। तो एक्चुअली में कितनी सब्सक्रिप्शन हमें रिकॉर्ड करनी चाहिए अपने इनकम एंड एक्सपेंडिचर में? 3,80,000 की। ठीक है, तो ये देख लेते हैं फटाफट से, ये रहा 3,80,000। इसके अलावा और क्या आपको उसको, उसने बता रखा है, उसने बोल रखा है प्रोवाइड आउटस्टैंडिंग रेंट 8,000 और 6,000 आउटस्टैंडिंग सैलरी। तो पेमेंट आपको ये बता रखी है, सैलरी 1,32,000 की है और रेंट 176 का है। तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस को हम लोग ऐड कर देते हैं। तो फटाफट से देखना, ये देखो रेंट 176 है, इसमें हमने आउटस्टैंडिंग ऐड कर दिया। इसके अलावा सैलरी 132 है, इसमें हमने आउटस्टैंडिंग ऐड कर दिया। तो बाहर मेरी फिगर इनकम एंड एक्सपेंडिचर में इतनी आ गई। इसके अलावा और क्या कह रहा है वो आपसे, books is to be depreciated at the rate of 10%। तो बुक्स पे कितनी डेप्रिसिएशन आएगी, देखो कितनी की बुक्स हमारे पास अभी ऑलरेडी है, 8 लैक्स की, 8 लैक्स प्लस कितनी की बुक्स हमने परचेज करी, 1,20,000 की। तो क्योंकि उसने बोल रखा है कि एडिशंस पे भी हमको डेप्रिसिएशन निकालना है, तो इस पे हम पूरा फ्लैट 10% निकाल लेंगे, कोई भी, अ, टाइम बेसिस की हमें कैलकुलेशन नहीं करनी। तो ये कितना आ जाएगा, 9,20,000 का 10%, तो बेसिकली आ जाएगा 92,000। ठीक है, इसके अलावा हमको इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स पे भी डेप्रिसिएशन निकालना है, तो इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स पे कितना आ जाएगा, तो इसका 10% यानी 30,000, और फर्नीचर का भी 10%, इस पे भी 10% निकालना है, तो ये आ जाएगा 10,000। तो ये हमारी सारी डिप्रिसिएशन आ जाएगी। तो देख लेना एक बार वर्किंग नोट में चेक कर लेना। तो 30,000 का बेसिकली इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स पे हो गया, फर्नीचर पे 10,000 का हो गया और 92,000 का हमारा बुक्स पे हो गया। तो टोटल डेप्रिसिएशन मेरी कितनी आ गई, वन लाख, अ, थर्टी टू थाउजेंड की, वन लाख थर्टी टू थाउजेंड की डेप्रिसिएशन मेरी आ गई, ये रही, खत्म, ये पॉइंट भी फिनिश। अगला पॉइंट उसने क्या बोल रखा है, 75% of the entrance fees is to be calculate, is to be capitalised. तो कितनी एंट्रेंस फीस आ रही है हमारे पास, 60,000 की, 60,000 की एंट्रेंस फीस आ रही है। तो 60,000 की एंट्रेंस फीस में से 75% उसने बोल रखा है कैपिटलाइज करो।
और रिमेनिंग 25% यानी हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में जाएगा। तो कैपिटलाइज कितना होगा? 60,000 का 75%, तो कैपिटलाइज्ड होगा 45,000। कैपिटलाइज का मतलब क्या हो गया? ये डायरेक्टली कैपिटल फंड पे ऐड हो जाए। और रिमेनिंग 25% कितना बचा? 15,000 का। इसका क्या होगा? ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। खत्म। देखना यही 15,000 रुपए हमने सोल्यूशन में क्रेडिट कर रखे होंगे। इधर आ जाओ, तो ये रहे 15,000 रुपए हमने एंट्रेंस फीस के क्रेडिट कर रखे हैं। क्वेश्चन ने आपसे बैलेंस शीट नहीं मांगी तो इसने बैलेंस शीट यहाँ पे सोल्यूशन में नहीं बनी हुई, बट <clears throat> अगर बैलेंस शीट बनाते तो वहाँ पे हम कैपिटल फंड में कैपिटलाइज्ड वाले पोर्शन को ऐड कर देते। और लास्ट आपका जो पॉइंट है वो है इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी से रिलेटेड। तो कह रहा है 5% पर एनम का इंटरेस्ट बनता है, तो कितना इंटरेस्ट बनेगा? तो एग्जिस्टिंग कितना है, एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट्स कितनी है मेरी? 3 लाख की है। तो कैसे निकालूँगा मैं, यही निकाल लेता हूँ, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट। तो मेरी इन्वेस्टमेंट पे इंटरेस्ट साल का कितना बनना चाहिए, कितना साल का इंटरेस्ट मेरा बनना चाहिए? तो 3 लाख पे तो 3 लाख पे तो पूरा 5% निकालेंगे 12 महीने के लिए, पूरे साल के लिए, प्लस 80,000 की जो परचेज करी हमने वो फर्स्ट अक्टूबर को करी, तो सिर्फ फर्स्ट अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च यानी 6 मंथ्स के लिए हम लोग इंटरेस्ट कैलकुलेट करें। तो भाई कितना आ रहा है, 80,000 का 2.5% प्लस, अ, 3 लाख का 5% आएगा 15,000, तो ये आ रहा है 17,000। तो मेरा कितना इंटरेस्ट इनकम क्रेडिट होना चाहिए इनकम एक्सपेंडिचर में, 17,000। लेकिन कितना मिला इसमें से मेरे को, इधर आके देखना, सिर्फ 16,000 मुझे मिला है, सिर्फ 16,000 मिला है। तो अगर इसमें से 16,000 मैं माइनस कर दूँगा तो बचे हुए जो 1,000 रुपए हैं जो मुझे नहीं मिले, ये मेरे हो जाएँगे एक्रूड इंटरेस्ट। ये हो जाएगा मेरा एक्रूड इंटरेस्ट जो कि मेरे लिए एक एसेट होता है। देखो यही कर रखा होगा सोल्यूशन में, आ जाओ। तो इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज उसने बोल रखा है 16,000 हमें मिले, 1000 रुपए एक्रूड इंटरेस्ट है, तो टोटल साल का मेरा इंटरेस्ट इनकम बन गया 17,000 का। तो मेरी एडजस्टमेंट सारी खत्म हो गई। इसके अलावा रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में से क्या चीजें कहाँ लेनी है तो ये मैं जल्दी से बता देता हूँ। तो sale proceeds of old newspaper normal income है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्रेडिट साइड आ जाएगी। हायर ऑफ लेक्चर हॉल 40,000 का नॉर्मल इनकम है, ये भी इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्रेडिट साइड आ जाएगी। इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज को हमने ऑलरेडी डील कर दिया।
इलेक्ट्रिक चार्जेस मेरे लिए क्या है? रेवेन्यू एक्सपेंस है, तो ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में एक्सपेंडिचर साइड पे आ जाएगा, डेबिट साइड पे आ जाएगा। पोस्टेज एंड स्टेशनरी भी नॉर्मल खर्चा है, डेबिट साइड पे आ जाएगा। टेलीफोन चार्जेस भी खर्चा है, डेबिट साइड पे आ जाएगा। बुक्स परचेज तो एक फिक्स्ड एसेट की परचेज है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, तो वो तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में नहीं आएगी, लेकिन उसका डेप्रिसिएशन आ जाएगा जो हम लोग ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं। इसके अलावा उसने बोल रखा है आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस पेड, तो ये पुराने कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस होंगे, तो इधर आ जाओ जरा, क्या कोई एक्सपेंसेस थे? चौदह हजार के एक्सपेंसेस थे। देखना आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हमारे चौदह हजार के थे, तो ये हमने इसमें से कितने पे करे? पूरे चौदह हजार पे कर दिए। तो बस ये इंफॉर्मेशन दे रहा है, यानी अब ये चौदह हजार पे जो ओपनिंग आ रहा था, खर्चा आ रहा था, वो अब खत्म हो गया। इसके अलावा रेंट ऑलरेडी डील कर चुके, investment and securities capital expenditure है, लेकिन उसका इंटरेस्ट इनकम हम ऑलरेडी ले चुके, सैलरीज भी हम लोग डील कर चुके। इसके अलावा क्लोजिंग बैलेंस में आपको कैश एट बैंक और कैश इन हैंड दे रखा है, इतना आपका खत्म हो गया। तो यानी सारी चीजें आप अकॉर्डिंगली लोगे तो इसके बाद आपका जब आप कैलकुलेशन करोगे तो डेफिसिट बच जाएगा, फिर आपका डेफिसिट बच जाएगा, डेफिसिट बच जाएगा thirty three thousand four hundred का। अब क्वेश्चन ने ऑल्दो आपसे बैलेंस शीट तो नहीं मांगी, बट फिर भी मैं आपकी प्रैक्टिस के लिए और क्लैरिटी के लिए बैलेंस शीट भी बना देता हूं। तो फटाफट से एक छोटी सी बैलेंस शीट बना देते हैं, closing balance sheet, black pen से लिखते हैं इसको। एक बैलेंस शीट बना देते हैं क्लोजिंग वाली। तो क्लोजिंग डेट क्या है भाई? डेट है thirty first March two thousand twenty two, thirty first March two thousand twenty two. तो एक छोटी सी रफ में बैलेंस शीट बना देता हूं, ठीक है। ये आ गया लाइबिलिटी, ये आ गया एसेट्स। ऐसी रफ रफ में बना रहा हूं। तो सबसे पहले कैपिटल फंड ले लेंगे, कैपिटल फंड। तो capital fund opening balance sheet से उठा लो। ओपनिंग बैलेंस कितना है? Fifteen lakh eighty six thousand का, fifteen lakh eighty six thousand. इसमें सबसे पहले एंट्रेंस फीस ऐड कर देते हैं। तो कितनी एंट्रेंस फीस कैपिटलाइज करनी थी हमको? I think forty five thousand है ना, फोर्टी फाइव थाउजेंड आया था क्या ना? इधर आ जाओ, इधर कहाँ निकाला था मैंने, ये निकाला था है ना। फोर्टी फाइव थाउजेंड की एंट्रेंस फीस कैपिटलाइज करनी है जो हम लोग यहाँ पे डाल देंगे। इसके अलावा डेफिसिट माइनस कर देंगे, डेफिसिट माइनस कर देंगे तो कितना का डेफिसिट आया था इधर? थर्टी थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड का, थर्टी थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड का डेफिसिट माइनस कर देंगे।
तो कितना बच गया ये? Fifteen lakh eighty six thousand plus forty five thousand minus thirty three four hundred. तो ये आ रहा है fifteen lakh ninety seven six hundred, fifteen ninety seven six hundred. अब मैं सारी एडजस्टमेंट से फिगर ले लेता हूँ। तो सबसे पहले उसने क्या क्या बता रखा था, तो पहले उसने किस चीज की इंफॉर्मेशन दी थी, एडजस्टमेंट से शुरू करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले उसने मेंबरशिप सब्सक्रिप्शन में बोला था बीस हजार एडवांस है, तो एडवांस सब्सक्रिप्शन एक लाइबिलिटी होती है, तो यहां डाल देता हूं एडवांस सब्सक्रिप्शन बीस हजार। फिर नेक्स्ट एडजस्टमेंट थी, आउटस्टैंडिंग रेंट की और सैलरी की, तो वो डाल देता हूं आठ हजार और छह सौ। आठ आउटस्टैंडिंग रेंट है आठ हजार और आउटस्टैंडिंग सैलरी है छह हजार की, आउटस्टैंडिंग सैलरी छह हजार। फिर और क्या क्या एडजस्टमेंट है, फिर सारी आपकी एसेट्स वगैरह की है, तो डेप्रिसिएशन की है, तो डेप्रिसिएशन एडजस्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले बुक्स लेता हूं, बुक्स में कितना आ जाएगा, ninety nine lakh twenty thousand की बुक्स थे टोटल इंक्लूडिंग परचेस, इसमें से नाइन्टी टू थाउजेंड के डेप्रिसिएशन निकल गई। हम्म, तो ये कितना आ जाएगा, नौ लाख बीस माइनस दस परसेंट, तो ये बचेगा eight lakh twenty eight thousand. फिर इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स, इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स कितनी थी हमारे पास, इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स थी हमारे पास तीन लाख की, तो तीन लाख के इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स में से थर्टी थाउजेंड का डिप्रिसिएशन चार्ज हो गया, तो बच कितनी गई, दो लाख सत्तर। इसके अलावा फर्नीचर, तो फर्नीचर हमारे एक लाख के थे ओपनिंग में, दस हजार का डिप्रिसिएशन चार्ज कर दिया, तो बच गए नाइन्टी थाउजेंड, नाइन्टी थाउजेंड। तो ये भी हमारी बात खत्म हो गई। और अगला पॉइंट क्या है भाई, अगली एडजस्टमेंट क्या थी, पहले मैं एडजस्टमेंट्स कर, से चल रहा हूं। तो 75% ऑफ the entrance fees ये मैंने ऑलरेडी ले लिया। फिर नेक्स्ट है इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, तो, अ, एक हजार रुपए की जो एक्रूड इंटरेस्ट है ये मेरे लिए एक एसेट है, तो ये मैं ले-, डाल देता हूं एक्रूड इंटरेस्ट वन थाउजेंड। इसके अलावा एक चीज मत डालना भूल जाना, रिसिप्ट्स एंड पेमेंट्स अकाउंट में से क्लोजिंग कैश एट बैंक और कैश इन हैंड। तो cash at bank, cash in hand, ये कितना कितना आपको दे रखा है, चालीस और बाईस छह सौ, forty and twenty two thousand six hundred. ठीक है, तो ये सारी चीजें मैंने सबसे पहले डाल दी। अब एक बार चेक कर लेना, ओपनिंग बैलेंस शीट में से कोई ऐसी चीज तो नहीं जो ओपनिंग बैलेंस यहाँ पे भी कैरी फॉरवर्ड होगा, तो चेक कर लेता हूँ। तो कैपिटल फंड हो गया, एक्सपेंसेस पेबल तो चा-, चौदह हजार के पे हो गए थे, और जो नए एक्सपेंसेस आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस है वो मैंने डाल दिए। इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स हो गया, फर्नीचर हो गया, बुक्स हो गया। अब इन्वेस्टमेंट्स एंड सिक्योरिटीज डाल देता हूँ। तो तीन लाख थे और नई ऐड हो गई अस्सी हजार की, तो इन्वेस्टमेंट आ जाएगी मेरी तीन लाख अस्सी हजार की। इसके अलावा और क्या क्या दे रखा है, कैश इन हैंड और एट बैंक तो मैं ऑलरेडी डाल चुका। तो अब मेरी बैलेंस शीट मेरे ख्याल से कंप्लीट हो गई। I hope मैं कुछ भूला ना हूं, क्योंकि मैंने सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप मैच कर दी। तो एक बार टोटल कर लेते हैं। लाइबिलिटी साइड का आ रहा है fifty nine, uh, fifteen ninety seven six hundred plus twenty thousand plus fourteen thousand, sixteen lakh thirty one six hundred आ रहा है टोटल। एसेट साइड का कितना टोटल आ रहा है, eight lakh twenty eight thousand plus two seventy plus ninety plus forty one plus twenty two six hundred plus three lakh eighty. तो इसका भी टोटल आ रहा है sixteen thirty one six hundred, sixteen thirty one six hundred. तो ये ऐसा मेरी बैलेंस शीट बनती। क्वेश्चन ने ऑल दो मांगा तो नहीं था, लेकिन मेरे हिसाब से फिफ्टीन मार्क्स में वो आपसे बैलेंस शीट भी मांग सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। एक्चुअली इसमें आपको ज्यादा काम करना भी नहीं था, आपको इसमें ओपनिंग बैलेंस शीट बनानी भी नहीं थी, वो भी आपको दे रखी थी। तो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था। तो क्वेश्चन आपसे मांग सकता है बैलेंस शीट भी इस तरह के सवाल में, इसलिए मैंने आपको बनवा दी। ठीक है, तो I hope ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। मैं फटाफट से अगले क्वेश्चन में बढ़ता हूँ। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का बी पार्ट। <clears throat> अच्छा सवाल है, स्टार मार्क कर लेता हूं मैं इसमें। It's a good question. तो कह रहा है Xavier and company employs a team of nine workers who were paid rupees one lakh twenty thousand per month each in the year ending thirty first December दो हज़ार बीस।
तो कह रहा है कि 31 दिसंबर 2020 को जो साल खत्म हुआ उस साल में जेवियर एंड कंपनी के पास नाइन वर्कर्स थे जिनको एक लाख बीस हजार पर मंथ की सैलरी दी जाती थी। At the start of 2021 the company raised salaries by 10% to one lakh thirty two thousand per month each. यानी कि नया साल जो शुरू हुआ 2021 का, यानी फर्स्ट जनवरी 2021 को जो साल शुरू हुआ उस साल जो कंपनी है उसने रेज कर दी अपनी सैलरी एक लाख बीस हजार पर मंथ से एक लाख बत्तीस हजार कर दी। ध्यान रखना ये जो दोनों भी सैलरीज दे रखी है ये पर एम्प्लॉय सैलरी दे रखी है, पर मंथ पर एम्प्लॉय, तो ये बात आप लोग ध्यान रखना। इसके अलावा कह रहा है on first July 2021 the company hired two trainees at a salary of rupees sixty sixty three thousand per month each. तो दो ट्रेनीज हायर करे कंपनी ने जिनको sixty three, sixty three thousand per month की सैलरी दी गई। ठीक है, ट्रेनीज को ऐसे स्टाइपेंड दी जाती है, बट ठीक है कोई बात नहीं। The workforce are paid salaries on the first working day of every one, every month one month in arrears. तो इस लाइन का अगर आपको मतलब ना भी समझ आए तो क्लैरिफिकेशन के लिए उसने आगे बता दिया क्या मतलब है इसका। So that the employees receive the salary for January on the first working day of February and etcetera. यानी हर नेक्स्ट मंथ की पहली तारीख को आपको पिछले मंथ की सैलरी मिलती है। जनवरी की सैलरी फर्स्ट फरवरी को मिलेगी, फरवरी की सैलरी फर्स्ट मार्च को मिलेगी, मार्च की सैलरी फर्स्ट अप्रैल को मिलेगी, अप्रैल की सैलरी फर्स्ट मई को मिलेगी एंड सो ऑन। तो ये इस लाइन का मतलब है। क्वेश्चन आपसे क्या मांग रहा है, you are required to calculate amount of salaries which would be charged to profit and loss account for the year ended thirty first December 2021। तो पहले वो बोल रहा है पीएनएल अकाउंट में कितनी सैलरी आप चार्ज करोगे, फिर कह रहा है amount actually paid as salaries during 2021, 2021 में टोटल कितनी सैलरी एक्चुअली पे करी कैश में। थर्ड में कह रहा है आउटस्टैंडिंग सैलरीज बताओ थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 की। अच्छा क्वेश्चन है लेकिन सिंपल है सवाल। देखो छोटी सी एक टाइमलाइन सी बना देते हैं। तो ये है फर्स्ट जनवरी 2020, यहां साल खत्म हुआ थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020 और नया साल शुरू हुआ फर्स्ट जनवरी 2021 और यहां पे साल खत्म हुआ thirty first January 2021, sorry thirty first December 2021।
Thirty first December two thousand twenty one, ये मेरा साल खत्म। अब कह रहा है क्वेश्चन आपसे कि यहाँ पे पिछले साल में हमारे पास नाइन एम्प्लॉइज थे, नाइन एम्प्लॉइज थे, नाइन ही बोले ना, हाँ नाइन एम्प्लॉइज थे, वर्कर्स थे, जिनको हम वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की सैलरी देते थे पर मंथ। इन नाइन वर्कर्स की जो सैलरी है वो बढ़ गई इस साल। अब ये नाइन वर्कर्स की जो सैलरी है ये बढ़ के हो गई one lakh thirty two thousand per month. इसके अलावा आपसे सवाल कह रहा है कि साल के बीचों बीच, यानी कौन सी डेट को, फर्स्ट जुलाई 2021 को, तो बीचों बीच हो गया ये, फर्स्ट जुलाई 2021 को हमने कितने नए इंटर्न्स, कुछ ट्रेनीज हायर करे, दो ट्रेनीज। तो हमने यहाँ पे दो ट्रेनीज हायर करे, दो ट्रेनीज हायर करे जिनको हमने सैलरी दी 63,000 पर मंथ की। तो कब से कब तक की सैलरी बनेगी इसकी? फर्स्ट जुलाई से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक की इनकी सैलरी बनेगी। ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है। इसके अलावा एक इंफॉर्मेशन उसने और दी है कि जो भी सैलरी हम पे करते हैं वो नेक्स्ट मंथ में पे करते हैं फर्स्ट डे पे, है ना। तो हर महीने की पहली तारीख को पिछले महीने की सैलरी पे करी जाती है। ये क्वेश्चन है आपका। तो सबसे पहले सवाल ने आपसे पूछा है कि बताओ पीएनएल अकाउंट में कितना चार्ज करेंगे, कितना सैलरी का खर्चा दिखाएँगे, है ना। तो हम ये भी आप कह सकते हो फाइनल अकाउंट्स का क्वेश्चन है, तो बेसिकली आपको निकालना है कितनी सैलरी करंट ईयर की एक्रू हो गई। तो कितनी हो गई भाई, यहाँ से देख लो, इस डायग्राम से देखना। तो अगर मैं वर्कर्स की बात करूँ तो वर्कर्स की कितनी सैलरी बनेगी, तो नाइन वर्कर्स हैं, हर वर्कर को one lakh thirty two thousand per month की सैलरी मिलती है और साल में टोटल ट्वेल्व मंथ्स है। कितना आ गया ये, nine into one thirty two into twelve, तो ये आ रहा है one crore forty two lakh fifty six thousand. Plus trainees की बात करो, ट्रेनीज कितना है हमारे पास, ट्रेनीज है हमारे पास टू ट्रेनीज, तो दो ट्रेनीज है जिनको सिक्सटी थ्री थाउजेंड पर मंथ की सैलरी मिलती है और कितने महीने की सैलरी मिलेगी, फर्स्ट जुलाई से थर्टी फर्स्ट दिसंबर, यानी छह महीने की सैलरी मिलेगी। तो इनका कितना बन गया, two into sixty three thousand into six, तो ये आ रहा है seven lakh fifty six thousand, seven lakh fifty six thousand.
तो टोटल सैलरी का खर्चा कितना हो गया? Salary expense to be charge to PNL account कितना आ गया इसका टोटल कर देते हैं plus one four two five six triple zero तो ये आ रहा है एक करोड़ पचास लाख बारह हजार। तो पहला पार्ट का आंसर ये हो गया। सेकेंड में उसने पूछा है अमाउंट कितना एक्चुअली पे हुआ एज सैलरी 2021, यानी एक्चुअली में कैश में कितनी सैलरी पे करी गई। आ जाओ ये भी निकाल लो। सेकेंड, सेकेंड तो सबसे पहले आप देखना, याद रखना जो क्वेश्चन ने इंफॉर्मेशन दी है कि हर आ, पहली तारीख को पिछले महीने की सैलरी दे जाती दी जाती है। तो मेरा जो अकाउंटिंग ईयर स्टार्ट हुआ वो कब से स्टार्ट हुआ? फर्स्ट जनवरी 2021 से स्टार्ट हुआ। तो फर्स्ट जनवरी 2021 को मैंने दिसंबर की सैलरी दी होगी, मैंने दिसंबर की सैलरी दी होगी, है ना। तो दिसंबर की सैलरी दी होगी और दिसंबर की सैलरी बनी किस हिसाब से होगी? एक लाख बीस हजार की। ये मैं वर्कर्स की बात कर रहा हूं। इसके अलावा करंट ईयर में मैंने सिर्फ 11 महीने की सैलरी दी होगी, यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल से लेकर नवंबर, जनवरी से लेकर नवंबर तक की सैलरी दी होगी, क्योंकि जो दिसंबर की सैलरी है वो तो अगले साल दी जाएगी। दिसंबर की सैलरी जो है, यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 को जो महीना खत्म हुआ, दिसंबर 2021 का जो महीना है उसकी सैलरी अगले महीने, अगले साल पे करी जाएगी, फर्स्ट जनवरी 2022 को पे की जाएगी। तो करंट ईयर में मैंने कितनी सैलरी पे करी होगी? तो अगर इसमें भी मैं पहले वर्कर्स की बात करूं, वर्कर्स की बात करूं तो मैंने कितनी कितनी सैलरी पे करी होगी, ध्यान से देखना। तो पहले तो मैंने दिसंबर 2020 की सैलरी पे करी होगी, तो नाइन वर्कर्स को एक लाख बीस हजार के हिसाब से मैंने एक महीने यानी दिसंबर की सैलरी पे करी होगी। प्लस इसके अलावा मैंने नाइन वर्कर्स को एक लाख बत्तीस हजार के हिसाब से ग्यारह महीने की सैलरी पे करी होगी। ग्यारह महीने कैसे, फिर से बता देता हूं, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यानी जनवरी से लेकर नवंबर तक की सैलरी, क्योंकि दिसंबर की सैलरी तो हम लोग नेक्स्ट ईयर में पे करेंगे। तो कितना अमाउंट ये आ जाएगा, तो मैं निकाल लेता हूं। तो nine into one twenty into one plus nine into one thirty two into eleven, तो ये कितना आ रहा है, one crore forty one lakh forty eight thousand, one crore forty one lakh forty eight thousand.
सिमिलरली अगर मैं इंटर्न्स की या ट्रेनीज की बात करूँ तो ट्रेनीज के लिए भी देखना, ट्रेनीज तो करंट ईयर में आए तो पिछले महीने की तो बात ही नहीं हुई या पिछले साल की तो कोई बात ही नहीं हुई। तो हम लोग ट्रेनीज को कितने महीनों की सैलरी देंगे? जुलाई की देंगे, अगस्त की देंगे, सितंबर की देंगे, अक्टूबर की देंगे, नवंबर की देंगे। दिसंबर की सैलरी जो है अगेन अगले साल दी जाएगी, तो सिर्फ पाँच महीने की सैलरी पे होगी। तो ट्रेनीज की कैलकुलेशन बहुत सिंपल है, दो ट्रेनीज है, सिक्सटी थ्री थाउजेंड की सैलरी है और इनको हम लोग फाइव मंथ्स की सैलरी देंगे। तो ये कितना आ जाएगा, two into sixty three thousand into five, तो ये आ रहा है छह लाख तीस हजार। टोटल कितना आ गया, one four one four eight triple zero, one crore forty seven lakh seventy eight thousand, one crore forty one lakh seventy eight thousand. Third part में वो आपसे क्या पूछ रहा है, थर्ड पार्ट में वो आपसे पूछ रहा है कि आउटस्टैंडिंग सैलरी बताओ इकतीस दिसंबर 2021 को कितनी आउटस्टैंडिंग सैलरी होगी। तो बहुत सिंपल है भाई, इकतीस दिसंबर को सिर्फ दिसंबर की सैलरी आउटस्टैंडिंग होगी क्योंकि बाकी सैलरी तो पे होगी, हो गई होगी। तो इकतीस दिसंबर को जो सैलरी आउटस्टैंडिंग होगी, जो आउटस्टैंडिंग होगी वो सिर्फ दिसंबर 2021 की होगी। तो इसको भी कैलकुलेट कर लेते कैसा आएगा। थर्ड, तो थर्ड हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, अगर मैं वर्कर्स की बात करूँ, अगर मैं वर्कर्स की बात करूँ तो नौ वर्कर्स हैं, एक लाख बत्तीस हजार की सैलरी पर मंथ है और एक महीने की सैलरी आउटस्टैंडिंग होगी। तो ये कितना आएगा, nine into one thirty two, ये आ रहा है eleven lakh eighty eight thousand, eleven lakh eighty eight thousand. Plus अगर मैं ट्रेनीज की बात करूँ, ट्रेनीज की बात करूँ तो दो ट्रेनीज है, पर मंथ सैलरी है सिक्सटी थ्री थाउजेंड की और इसके भी एक महीने यानी दिसंबर 2021 की सैलरी आउटस्टैंडिंग होगी। तो ये कितना आ जाएगा, two into sixty three thousand, ये आ रहा है वन लाख ट्वेंटी सिक्स। तो टोटल कितना आ जाएगा, टोटल आ रहा है thirteen lakh forty thou-, forty fourteen thousand, thirteen lakh fourteen thousand. This is my outstanding salaries on thirty first December two thousand twenty one, thirty first December two thousand twenty one. तो फटाफट से एक बार आंसर्स चेक कर लेते हैं हम लोग, तो सारे हमारे आंसर्स ठीक आ रहे हैं कि नहीं। तो पहले पार्ट का आंसर क्या था, ये भी सही आ रहा है, एक करोड़ पचास लाख बारह हजार, ये भी सही आ रहा है, और तेरह लाख चौदह, ये भी हमारा ठीक आंसर मैच हो रहा है। ठीक है, तो ऐसे करना था सवाल। तो अच्छा सवाल था, इजी था लेकिन अच्छा सवाल था क्योंकि इसमें आपकी कॉन्सेप्चुअल एप्लीकेशन हो रही थी। चलिए फटाफट से अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब हम लोग करते हैं question number six, last question A part. चलिए, तो कह रहा है Hariom limited registered with an authorised equity capital of rupees sixteen lakhs divided into eight thousand shares of rupees hundred each. तो काफी सारी प्रिंटिंग मिस्टेक्स है इसमें, इसको ठीक कर देता हूँ। ये एट थाउजेंड नहीं होगा, ये सिक्सटीन थाउजेंड होगा। ठीक है, तो सिक्सटीन थाउजेंड होगा। सोलह हजार शेयर्स है और rupees hundred each, issued for subscription of four thousand shares payable at twenty five per share on application, twenty five per share on application, thirty per share on allotment, twenty per share on first call and balance as and when required. तो क्या ब्रेकअप बता दी उसने, हंड्रेड रुपीज का शेयर है, तो कैसे कैसे मिलना है, तो एप्लीकेशन पे बोल रखा है पच्चीस और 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 अलॉटमेंट पे बोल रखा है तीस, फर्स्ट कॉल पे भी उसने बोल रखा है कितना बीस, बीस बोल रखा है फर्स्ट कॉल पे, और बैलेंस हो गया मेरा लास्ट कॉल पे। तो लास्ट कॉल कितनी बच गई मेरी, forty five, seventy five, twenty five ही बच गई, ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो ये ब्रेकअप है। आगे कह रहा है application money on four thousand shares was duly received. तो चार हजार शेयर्स के हमारे पास एप्लीकेशन मनी आई, यानी ये फुल सब्सक्रिप्शन हो गया। And allotment was made to them. The allotment amount was received in full, but when the first call was made, but when the first call was made, two shareholders failed to pay the amount on four hundred shares each. तो फर्स्ट कॉल पे दो नालायक शेयर होल्डर्स थे जिनके पास चार सौ शेयर्स थे, मतलब दोनों के पास चार सौ चार सौ शेयर्स थे, उन दोनों नालायक शेयर होल्डर्स ने भी फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं दिया। And another share holder with four hundred shares paid the entire amount on his shares. तो एक अच्छा शेयर होल्डर भी था जिसके पास चार सौ शेयर्स थे, उसने हमें फर्स्ट कॉल के साथ ही बचा हुआ पैसा भी दे दिया, यानी फर्स्ट कॉल के साथ ही उसने सेकंड कॉल का पैसा भी दे दिया। The company did not make any other call, यानी फर्स्ट कॉल के बाद अभी हमने कोई भी कॉल नहीं मंगवाई, यानी इसका मतलब क्या हो गया कि यहां तक तो हमारा कॉल्ड अप है, ये अभी मिला कॉल नहीं किया, ये अभी हमने कॉल नहीं करा, ये बोलना चाह रहा है क्वेश्चन आपसे।
The company did not make any other call. Give the necessary journal entries in the books of the company to record these transactions. कितने नंबर का सवाल है ये सर? ये दस नंबर का पूरा बच्चों वाला सवाल है, बच्चों वाला सवाल है। इसमें तो कुछ फोर फीचर नहीं, कुछ भी नहीं, बिल्कुल टुच्चा सवाल है। तो यहीं से देख लेते हैं भाई सवाल को, बहुत सिंपल है। इसमें क्या मैं सवाल को एंट्रीज क्या बनाऊं, तो कह रहे हैं in the books of Hariom limited होगा यहाँ पे। Bank account debit to equity share application, तो पहली एंट्री हो जाती है। तो चार हजार शेयर्स पे पच्चीस रुपए की एप्लीकेशन मिली तो एक लाख रुपए मिल गए। फिर हमने अलॉटमेंट के टाइम इस एप्लीकेशन मनी को अलॉट शेयर कैपिटल में ट्रांसफर कर दिया एक लाख रुपए को। फिर हमने अलॉटमेंट ड्यू का ड्यू की एंट्री करी तो चार हजार शेयर्स पे तीस रुपए के हिसाब से एक लाख बीस हजार रुपए हमारे ड्यू हो गए। और फिर हमें अलॉटमेंट का तो पैसा पूरा मिल गया, bank account debit to equity share allotment account. फिर हमने फर्स्ट कॉल का पैसा ड्यू किया तो चार हजार शेयर्स पे फर्स्ट कॉल के बीस रुपए थे तो टोटल एटी थाउजेंड रुपीज ड्यू हो गए। अब क्या दिक्कत हुई, अब क्या दिक्कत हुई, फर्स्ट कॉल के टाइम हमें एक दो, दो नालायक शेयर होल्डर्स थे जिन्होंने फर्स्ट कॉल का पैसा नहीं दिया, दोनों के पास 400-400 शेयर्स थे। तो दो शेयर होल्डर्स जिनके पास 400-400 शेयर्स थे उन्होंने हमें फर्स्ट कॉल का बीस रुपया नहीं दिया, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सोलह हजार। तो ये चला जाएगा मेरा कॉल्स इन अरियर्स अकाउंट में, ये डेबिट हो जाएगा कॉल्स इन अरियर्स अकाउंट में। इसके अलावा एक अच्छा शेयर होल्डर, शेयर होल्डर था जिसके पास भी 400 शेयर्स थे, उसने हमें बचा हुआ जो भी पैसा है वो भी दे दिया साथ में, मतलब फर्स्ट कॉल के साथ में। तो एक चार सौ रुपए के, सॉरी चार सौ शेयर, शेयर्स के पे हमको बेसिकली बचे हुए पच्चीस रुपए मिल गए, बचे हुए पच्चीस रुपए मिल गए। बचे हुए पच्चीस रुपए कौन से मिल गए, ये वाले, ये वाले पच्चीस रुपए हमको मिल गए जो अभी हमने मंगवाए नहीं थे, ठीक है। तो ये आ जाएगा दस हजार। और बाकी हमारी एंट्री क्या हो जाएगी, इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल को तो हम अस्सी हजार से पूरा खत्म कर देंगे और बैलेंस जो मेरा बच जाएगा, बैलेंसिंग फिगर जो आ जाएगा वो सेवेंटी फोर थाउजेंड का आ जाएगा। आप इसको ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हो, एटी थाउजेंड रुपीज मुझे मिलने चाहिए थे, एटी थाउजेंड रुपीज मिलने चाहिए थे, इसमें से सोलह हजार रुपए मुझे मिले नहीं, सोलह हजार रुपए मिले नहीं, प्लस दस हजार रुपए मुझे ज्यादा मिल गए, दस हजार रुपए हमें ज्यादा मिल गए, तो ये आ जाएगा सेवेंटी फोर थाउजेंड। ठीक है, तो आप ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हो, नहीं तो सिंपली एंट्री में जो बैलेंसिंग फिगर है वो आपका आ जाएगा सोलह हजार। तो बस इतनी एंट्री करनी थी, ये बच्चों वाली एंट्री करके आप लोग प्रॉपरली मतलब कमाल हो गए दस नंबर। बस इसमें ध्यान रखना, आप जो भी एंट्री करो उसमें नरेशन जरूर डालना और प्रॉपर फॉर्मेट्स बनाना, पर्टिकुलर्स, डेबिट, क्रेडिट, है ना, तो प्रॉपर फॉर्मेट बना के इसको करना। और बाकी तो बच्चा बच्चों वाला सवाल था, फ्री के दस नंबर इसमें मिल गए आपको।
अब करेंगे हम लोग क्वेश्चन सिक्स का बी पार्ट। क्वेश्चन सिक्स का B part. Sampatti limited issued 300, uh, 300 lakh 8% debentures of rupees 100 each at a discount of 6%. तो ये आपका debenture issue of debenture chapter का सवाल आ गया। तो संपत्ति लिमिटेड ने 300 लाख डिबेंचर्स इशू करे, 8% debentures of rupees 100 each, वो भी at a discount of 6%। Discount of 6% का क्या मतलब हो गया? छह रुपए का डिस्काउंट, छह रुपए का discount. Redeemable at a premium of 5%, redeemable at a premium of 5%। तो यानी प्रीमियम पे ये रिडीम करना है, तो कितने रुपए पे रिडीम होगा, मतलब कितने रुपए का प्रीमियम बन जाएगा इसमें, ये बन जाएगा पांच रुपए का प्रीमियम, पांच रुपए का premium. After 3 years payable as 50 on application and 44 on allotment. तो बेसिकली इश्यू प्राइस मेरी क्या है, 100 रुपीज की फेस वैल्यू है, लेकिन छह रुपए का डिस्काउंट है। अब ये कैसे कैसे मिलना है हमें, दो टुकड़ों में मिलना है। एप्लीकेशन पे मिलना है पचास रुपए और अलॉटमेंट में मुझे मिलना है कितना, fifty minus four, fifty minus, sorry, fifty minus six, fifty minus six ऐसे मिलना है हमको ये, ठीक है। तो जो गोला बना है वो फेस वैल्यू है और जो 6 लिखा हुआ है ये डिस्काउंट हो गया। क्वेश्चन आपसे मांग रहा है you required to prepare necessary journal entries for the issue of debentures. Again एक बच्चों वाला सवाल, तो इसको भी मैं डायरेक्टली सोल्यूशन से दिखा देता हूं। तो पहली एंट्री क्या होगी, bank account debit to debenture application. इसमें अमाउंट कैसे निकलेगा, अच्छा इस बात का ध्यान रखना, यहाँ पे लैक्स में नंबर दे रखे हैं तो हमारी रुपीस भी लैक्स में ले लेंगे हम लोग, तो ये आप लोग मेंशन जरूर करना, ठीक है, हम लोग रुपीस लैक्स में लेंगे। <clears throat> तो कितना आएगा यहाँ पे, तो कितने 300 लाख डिबेंचर्स हमने इश्यू करे और एप्लीकेशन पे हमको पचास रुपए मिलने, तो ये कितना आ जाएगा, 15,000 लाख। फिर इसको हम लोग 8% डिबेंचर अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे 15,000 को, बात खत्म। एक बात ध्यान रखना, जब भी टुकड़ों टुकड़ों में हमें पैसे मिलने होते हैं तो जब प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन वाली में एडजस्टमेंट करनी होती है, हम जो प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन पे रिकॉग्नाइज करते हैं कि प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन एक लाइबिलिटी भी रिकॉग्नाइज करते हैं और लॉस ऑन इशू को भी एक रिकॉग्नाइज करते हैं, उस एंट्री को आप डिबेंचर अलॉटमेंट ड्यू करने वाली एंट्री यानी इस वाली एंट्री पे रिकॉर्ड करोगे। तो बहुत बच्चे ये भूल जाते हैं, इसलिए मैं पॉइंट आउट कर रहा हूं, आप लोग याद रखना कि इस वाली एंट्री पे हम लोग अपनी प्रीमियम और रिडेम्पशन की एडजस्टमेंट करेंगे। तो ये कैसे कैसे हो जाएगा, देखो देखो निकालो। Debenture allotment account debit, uh, debit, तो हमें कितना पैसा मिलना है डिबेंचर अलॉटमेंट पे, तो 300 लाख डिबेंचर्स पे हमें 44 रुपीस मिलने हैं। 300 लाख डिबेंचर्स पे हमें 44 रुपीस मिलने हैं, तो ये बन जाएगा 13,200 लाख रुपए। लॉस ऑन इशू में हम क्या ले लेंगे, डिस्काउंट ऑन इशू और प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन दोनों को क्लब कर देंगे, दोनों को क्लब कर देंगे। तो डिस्काउंट ऑन इशू है छह रुपए का, प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन है पाँच रुपए का और नंबर ऑफ डिबेंचर्स है थ्री हंड्रेड लैक्स। तो आप जब इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ जाएगा thirty three hundred lakhs. Eight percent debenture account में तो आपका <clears throat> यही जाएगा फेस वैल्यू, है ना। डिबेंचर अकाउंट में हमेशा फेस वैल्यू जाता है, तो कितना चला जाएगा ये तीन सौ लाख डिबेंचर्स पे पचास रुपए का फेस वैल्यू ट्रांसफर हो जाएगा। और प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन अकाउंट एक लाइबिलिटी रिकॉग्नाइज कर लेंगे तो ये कितनी आ जाएगी, पाँच रुपए के प्रीमियम पर रिडीम करना है और थ्री हंड्रेड लाख डिबेंचर्स हैं। इस प्रकार से आपका ये सवाल खत्म हो जाएगा और फिर आपको अलॉटमेंट का पैसा मिल जाएगा, उसकी एंट्री कर देंगे bank account debit to debenture allotment account. तो ये तेरह दो सौ रुपये, दो हजार, सॉरी, तेरह हजार दो सौ रुपये जो मिलने हैं वो यहाँ पे हमें मिल जाएँगे। ठीक है, वर्किंग नोट में आप इस प्रकार से अपनी कैलकुलेशंस को दिखा सकते हो जो मैंने यहाँ पे करके दिखाई, ये वाली। ठीक है, तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था। अब फटाफट से लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेता हूँ, मतलब लास्ट प्रैक्टिकल सवाल डिस्कस कर लेते हैं। सी पार्ट, सी पार्ट। अच्छा, इस सवाल की वेटेज थी फाइव मार्क्स, जो डिबेंचर का क्वेश्चन हमने डिस्कस किया। अब अच्छी बात यह है कि सी पार्ट में भी आपको इंटरनल ऑप्शन मिल रहा है, सी पार्ट पे आपको इंटरनल ऑप्शन मिल रहा है, या तो आप सी करो, ये वाला करो, या फिर आप ये वाला करो। तो ये बहुत सीधा साधा बीआरएस का एक पाँच नंबर का सवाल है। तो I am assuming अगर ये चॉइस आपको मिलेगी तो आप सभी बच्चे बीआरएस का ही सवाल अटेम्प्ट करोगे, थ्योरी का सवाल आप अटेम्प्ट करना पसंद नहीं करोगे। ठीक है, तो पहले बीआरएस डिस्कस कर लेता हूं। कह रहा है from the following particulars prepare a bank reconciliation statement of, uh, for Adam Limited as on thirty first March two thousand twenty two. Balance as per cash book दे रखा है छह लाख का। फिर कह रहा है cheques issued but not presented in the banks amounts to तीन लाख चालीस हजार। कुछ चेक्स हमने इशू करे, कुछ चेक्स हमने इशू करे और उस चेक्स को हमने पेमेंट के लिए दिया, लेकिन वो अभी पेमेंट के लिए प्रेजेंट नहीं किया। तो हमने चेक इशू करते ही अपना कैश बुक कम कर दिया होगा, लेकिन क्योंकि अभी ये प्रेजेंट ही नहीं हुआ पेमेंट के लिए तो हमारा पासबुक अभी कम नहीं हुआ होगा। तो हमें इसको रिकंसाइल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको कैश बुक को बढ़ाना पड़ेगा। तो तीन लाख चालीस हजार हमारा प्लस हो जाएगा। फिर कह रहा है bank charges amounts to rupees पंद्रह सौ रुपए, बैंक चार्जेस है पंद्रह सौ रुपए। तो हमारा कैश बुक है, पासबुक है, तो बैंक ने हमारा कुछ बैंक चार्जेस काट दिए तो हमारा पासबुक कम कर दिया होगा, लेकिन अभी हमने अपना कैश बुक कम नहीं किया होगा, तो इसको रिकंसाइल करने के लिए हमको कैश बुक को कम करना पड़ेगा पंद्रह सौ रुपए से। और फोर्थ में कह रहा है interest credited by bank amounts to seventy five hundred, bank ने हमें कुछ इंटरेस्ट दिया, तो जब इंटरेस्ट दिया होगा तो पासबुक उसने बढ़ा दी होगी हमारी, तो इसको रिकंसाइल करने के लिए हमें कैश बुक भी बढ़ानी पड़ेगी, तो कैश बुक मेरी बढ़ जाएगी <clears throat> सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज से, और फिर आपका आंसर आ जाएगा। देख लो, यही किया हमने, छह लाख रुपए प्लस किया हमने cheque issued but not presented for payment और सेवेंटी फाइव हंड्रेड का इंटरेस्ट माइनस कर दिया बैंक चार्जेस, तो इतना आपका आ गया बैलेंस एज पर पासबुक। और लास्ट आपका जो सी है वो कह रहा है explain in brief objective and advantages of setting accounting standards. तो ये आप थ्योरी का क्वेश्चन है, पढ़ लेना, है ना। ऑल्दो अगेन इसमें आईसीआई जो थ्योरी के सवाल है पता नहीं क्यों ऐसे पैराग्राफ में दे देता है, आप इसको अपनी लैंग्वेज में बना के पॉइंट्स में लिख के आ सकते हो। तो पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो कोशिश करना फोर टू फाइव पॉइंट्स आप इसमें थोड़े प्रॉपर पॉइंट्स बना के आ जाओ। इसमें आप अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होते क्या है ये भी लिख सकते हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स कौन बनाता है, ये बेसिकली आईसीआई बनाता है। ये सारी चीजें लिख के आप अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के ऑब्जेक्टिव और एडवांटेजेस अपने वर्ड्स में लिख के आ सकते हो, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स भी लिखना है, एडवांटेजेस भी लिखना है, तो बहुत ज्यादा पॉइंट नहीं लिखने, दो चार दो तीन पॉइंट बना देना ऑब्जेक्टिव और एडवांटेजेस के, और आपका सवाल खत्म हो जाएगा। अगर आप ये करना चाहो, वैसे इस क्वेश्चन में तो ऑब्वियसली अगर ऐसा चॉइस मिलेगा तो आंख बंद करके सभी बच्चे हंड्रेड परसेंट, मैं तो कहता हूँ नाइनटी नाइन भी नहीं, हंड्रेड परसेंट बच्चे बीआरएस का ही सवाल अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। तो बस इस प्रकार से मेरा पूरा मॉक टेस्ट पेपर खत्म हो गया। तो मैंने एग्जॉस्टिवली आपके साथ पूरा मॉक टेस्ट पेपर टू डिस्कस किया। एग्जॉस्टिव डिस्कशन का मतलब जो मेरा ऑब्जेक्टिव था ये सिंपल था कि एक तो आपकी रिवीजन हो जाए प्रॉपर में, जो भी सारे कॉन्सेप्ट्स हैं हमारे जो यहाँ पे लग रहे थे सवालों में वो सारे याद हो जाएं, आप मेरे साथ साथ इनको सॉल्व भी कर सको। जहां पे भी इस मॉक टेस्ट पेपर में अनफॉर्चुनेटली इस मॉक टेस्ट पेपर में काफी सारी प्रिंटिंग मिस्टेक्स भी थी, और इसके अलावा एक जो मैंने गुडविल का पॉइंट, जो पार्टनरशिप अकाउंट्स का क्वेश्चन था, जो गुडविल वाला पॉइंट था, उस पर पॉइंट में बहुत सारे बच्चे हो सकता है अटक जाते, तो वो पॉइंट भी मेरा जरूरी था कि मैं यहाँ पे डिस्कस कर लूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपने पूरा देखा होगा, मेरा इस डिस्कशन को देखा होगा, मेरे साथ साथ सॉल्व किया होगा और आपको सारी चीजें याद आ गई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज मेरे को सपोर्ट जरूर कीजिएगा, यूट्यूब एल्गोरिथम को जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियोस हेल्पफुल लग रही है by liking and sharing. Comments कीजिएगा, कमेंट्स में अपने फीडबैक्स दे सकते हैं, आप अपने डाउट्स भी डाल सकते हैं। आप मेरे साथ Instagram पे भी जुड़ सकते हैं, Instagram का जो मेरा Username है वो नीचे दिख जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, तो आप मेरे साथ वहां कनेक्ट कर सकते हैं। तो अगेन बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ जुड़ने के लिए। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, हंसी खुशी रहिए, एक दूसरे की मदद करते रहिए और पॉजिटिव माइंडसेट से पढ़ाई करते रहिए। मैं आपसे मिलूंगा फिर किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and take care.